Hello and welcome back to our channel. I hope you all are doing well. आप सबका मैं स्वागत करती हूँ, धन्यवाद करती हूँ यहाँ तक इस video को देखने के लिए, यहाँ तक इस लेक्चर तक एक्चुअली आने के लिए, क्योंकि अभी तक वन टू ट्वेल्व लेक्चर्स आपको मिल चुके हैं। यहाँ पर हम एक और नए लेक्चर को देखने वाले हैं एंशिएंट हिस्ट्री क्विज़ में, जिसमें हम पूर्वावलो-, पूर्वावलोकन जो कि घटना चक्र है आपका, वो हम यहाँ पर देख रहे हैं। 2023 तक के सारे प्रश्नों को यहाँ पर कवर करेंगे इसमें एंशिएंट हिस्ट्री के। ऐसे ही और नए नए इनिशिएटिव्स लाए जा रहे हैं लगातार हमारे द्वारा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट कि प्लीज़ इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर करें, लोगों के साथ कनेक्ट करें, इन वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ये एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। इन शॉर्ट वीडियोस लाई जा रही है ताकि रेगुलर आप इसको रिवाइज करते, करते रहें और रेगुलर बेसिक्स के साथ इसको पढ़ते रहें। और पी वाई क्यू से पता चलता है कि भाई हमारे प्रश्न बनते कैसे हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा जो रिपीटेड मोड पे प्रश्न आए हैं उनको ही यहाँ पर शामिल किया गया है और बताया गया है कि कैसे उन प्रश्नों के आने वाली आगामी परीक्षा में भी बहुत संभावना है। ठीक है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम चैनल पर, यहाँ पर सारी क्वेरी इत्यादि आप पूछ सकते हैं। यहाँ ये मेरा टेलीग्राम हैंडल है, ये इस पर मेरे पीडीएफ या लिंक इत्यादि आपको सारे अवेलेबल हो जाएंगे, बेझिझक आप कभी भी पूछ सकते हैं। ठीक है, बात करते हैं आज के अपने पहले प्रश्न की। तो देखिए आज का पहला प्रश्न क्या है, निम्न में से किस शासक ने द्वितीय बौद्ध सभा आयोजित की गई थी? नालंदा, गया, राजगीर, बोध गया। तो आप देखेंगे कि हमने ऐसे और प्रश्न हैं जो कल ऑलरेडी हम कई सारी चीज़ें डिस्कस कर चुके थे, उसी कड़ी को अब हम आगे बढ़ा रहे हैं। तो प्रथम बौद्ध सभा आयोजित की गई थी, कहाँ पर आयोजित, आयोजित की गई थी? राजगीर में की गई थी। अब कब की गई थी? जब बुद्ध की मृत्यु हुई उसके तत्पश्चात मगध नरेश जो अजातशत्रु है उनके कार्यकाल में राजगीर या राजगृह में अंतर्गत वहाँ पर की गई थी। निम्न में से किस शासक ने द्वितीय बौद्ध सभा का आयोजन किया था? अजातशत्रु, कालाशोक, आनंद और अशोक। आप देखेंगे जो द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन है कालाशोक के शासनकाल में बुद्ध की मृत्यु के 100 वर्षों के बाद वैशाली में की गई थी। किसके का शासनकाल में? कालाशोक के शासनकाल में। ठीक है, तो देखिए लास्ट की दो वीडियोस जो और मैं पढ़ा चुकी हूँ उसमें भी हमने म-, महा-, बौद्ध धर्म के काफ़ी प्रश्नों को कवर किया है। तो अगर आपने वो नहीं देखा है पहले तो जाके वो देख लीजिए, फिर ये देखेंगे तो आप फटाफट से क्वेश्चन करते चले जाएंगे। ठीक है, बुद्ध के जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाओं और उनसे संबद्ध चार स्थानों का नीचे उल्लेख है। इसमें दो स्तंभ है, पहला और दूसरा अंकित है, इसको सम्मेलन करना है। जैसे जन्म सारनाथ में हुआ, ज्ञान प्राप्ति बोध गया, प्रव-, प्रथम प्रवचन लुम्बिनी, निधन कुशीनगर। तो इस तरह से हमें सही मिलान बेसिकली करना है। तो आप देखेंगे इसमें कैसे समझेंगे। देखिए महात्मा बुद्ध का जो जन्म है पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में कहाँ हुआ? कपिलवस्तु के समीप लुम्बिनी में हुआ। तो जन्म तो हमें पता चल गया लुम्बिनी में भाई हुआ है। ठीक है, ठीक है, उरुवेला बोध गया जो वर्तमान में है, वैशाल, वैशाख पूर्णिमा की रात को उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। ठीक है, तो इससे पता चल गया ज्ञान प्राप्त हुआ बोध गया में, इसका मतलब ये करेक्ट है। इसके बाद काशी के ऋषिपत्तन यानी कि सारनाथ में उन्हें प्रथम उपदेश दिया, तो प्रथम प्रवचन जो है उन्होंने सारनाथ में दिया। ठीक है, अब निधन कहाँ बचा उनका? कुशीनगर। तो आप देखेंगे फिर इसके बाद कुशीनगर में उनका निधन हुआ, जिसे बौद्ध साहित्य में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। तो इसके अनुसार आप देखेंगे कि इसका सही उत्तर क्या बन रहा है, ऑप्शन सी बन रहा है। मिलान के अनुसार आप देखेंगे तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। स्पष्ट हुआ? इसमें से अगर एक भी आपको आता होगा ना, हंड्रेड परसेंट आप इस प्रश्न को कर ले जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूची एक और दो को सुमेलित कीजिए और बताइए कि इसमें जो है, अब देखिए ऊपर जैसे हमने देखा था ना चीज़ों को, उसी प्रकार से अलग तरीके से वही चीज़ पूछी गई है। ठीक है, अब जन्म के सामने बोधि वृक्ष और प्रथम प्रवचन धर्म चक्र प्रवर्तन है और ये सब चीज़ें दी गई हैं। तो बेसिकली आप इसमें क्या देखना है आपको, जैसे जन्म है उसको कमल से इंडिकेट करता है, उनके चिन्ह का अर्थ ये है। ठीक है, प्रथम प्रवचन आप देखेंगे धर्म चक्र प्रवर्तन है, प्रथम प्रवचन धर्म चक्र प्रवर्तन। महाबोधि बोधि वृक्ष से संबंधित उसका अर्थ है। त्याग घोड़ा जो साइन है, चिन्ह है, उनका सिंबल है, वो किस, उसका अर्थ क्या है, तो ये है। यानी कि इस प्रश्न का यदि हम उत्तर देखें तो ऑप्शन डी है, आप चाहें तो इसे मिला सकते हैं जो मैंने अभी आपको ऊपर मिलान करके दिखाया है, तो ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्पष्ट है? आगे बढ़ते हैं। कर्मापा लाभ तिब्बत के बुद्ध संप्रदाय के किस वर्ग का है? तो आप देखेंगे गोलुगपा, कंग, कंगयूपा, साक्यपा, लिंगमापा। आप देखेंगे कि इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी, क्योंकि कर्मापा लामा जो है तिब्बत के बुद्ध संप्रदाय कंगयूपा वर्ग से संबंधित है और आपके यूपीपीएससी प्री में ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, तो कंगयूपा से संबंधित है, तो यानी कि ऑप्शन बी जो है इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बोध गया में महाबोधि मंदिर बनाया गया है जहां गौतम बुद्ध पैदा हुए थे, गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन दिया था, गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो बात कर रहे हैं बोध गया में महाबोधि की, ठीक है, तो बोध गया में महाबोधि की, तो देखिए बोध गया में छः वर्ष की साधना के बाद पैंतीस वर्ष की आयु में महात्मा बुद्ध की वैशाख पूर्णिमा की रात को एक पीपल के वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोध गया में बोधि वृक्ष अपने वंश की इस पीढ़ी का है, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठम। तो आप देखेंगे कि ये पंचम की पीढ़ी का है। देखिए महाबोधि मंदिर में जो वर्तमान बोधि वृक्ष है वो वह वो नहीं है जो पहले था, ठीक है, जिसके नीचे बैठकर महात्मा बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया था। ह्वेन सांग बताते हैं कि उस मूल वृक्ष को सातवीं शताब्दी में सम्राट शशांक ने नष्ट करा दिया था और प्रेजेंट टाइम में जो वृक्ष हमें देख रहे हैं वो पांचवी पीढ़ी का वृक्ष है जिसे अलेक्जेंडर कनिंघम ने लगवाया था और ये वृक्ष पूरी तरह से संरक्षित है और केवल इससे गिरी हुई पत्तियों को ही छूने और उठाने का अधिकार यहाँ पर मिला हुआ है बेसिकली। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। बहुत अच्छा प्रश्न है, कई बार पूछा गया है, रट लेना है।
इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध पवित्र स्थल निरंजना नदी पर स्थित है? बोध गया, कुशीनगर, लुम्बिनी, ऋषिपत्तन। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि पवित्र जो बौद्ध स्थल बोध गया है, जहाँ गौतम बुद्ध को सबसे पहले ज्ञान प्राप्त हुआ था, निरंजना नदी पर स्थित है। ठीक है, आधुनिक जो फाल्गु है, जो फल्गु नदी है, उसी के ही पूर्व में निरंजना के नाम से ही जाना जाता था। और ये नदी को दो छोटी धाराओं, निरंजना और मोहना के मिलने के बाद ही बनती है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो गया? ऑप्शन ए हो गया। तो क्या है, कौन सा पवित्र बौद्ध पवित्र स्थल निरंजना नदी पर स्थित है? बोध गया स्थित है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाता है। बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित है? आत्म संबंधी विवाद, ब्रह्मचर्य, धार्मिक कर्मकांड, आचरण की शुद्धता और पवित्रता। तो ये आचरण की शुद्धता और पवित्रता पर आधारित है। इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि बुद्ध के उपदेश में, उपदेशों में ज़्यादातर देखेंगे आत्मा संबंधी विवाद नहीं है, बल्कि धार्मिक कर्मकांडों की भी बुद्ध ने आलोचना की थी। ठीक है, अंत प्रश्न क्या, अंतिम प्रश्न क्या है आज का आपका? अंतिम प्रश्न ये है आपका, निम्नलिखित में से कौन बुद्ध के जीवन काल के ही संघ प्रमुख होना चाहता था? देवदत्त, महाकश्यप, उपाली और आनंद। ठीक है, तो आप देखेंगे कि इसमें जो है देवत, देवदत्त बुद्ध का चचेरा भाई था। वह पहले उनका अनुगत बना और फिर उनका विरोधी बन गया। वह बौद्ध संघ से बुद्ध को हटाकर स्वयं संघ का प्रधान बनना चाहता था, लेकिन उसे इससे सफलता नहीं मिली। और फिर क्या हुआ, देव देवदत्त उसी दिन से संघ का प्रधान बनने की सोचने लगा था। और जब वह पहले पहले भिक्षु बना था, तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ से ये समझ आती हैं कि इस प्रश्न का उत्तर क्या है, ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए सिंपल तरीके से कैसे प्रश्नों के घुमाकर चीज़ों को पूछा गया, चीज़ें वही पूछी गई पर किस प्रकार से घुमा फिरा कर चीज़ें पूछी गई हैं, तो यहाँ पर विशेष तौर पे हमें ये ध्यान रखना है। ठीक है, समझ आ रही है आई होप सारी चीज़ें। सर के द्वारा भी ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे आपको दोपहर को एक बजे एन सी आर टी आर्ट उसकी इकोनॉमिक्स की कराई जा रही है, वो करिए। RO/ARO का मंडे टू सैटरडे जो शाम को पाँच बजे प्रोग्राम आता है वो करिए। नहीं समझ आता है आप मैसेज करिए, इनबॉक्स करिए, चाहे टेलीग्राम पे करें, चाहे इंस्टाग्राम पे करें, चाहे कमेंट बॉक्स में करें, एटलीस्ट अपनी प्रतिक्रिया दें। और वीडियोस को प्लीज़ बच्चों ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले और, और नए प्रोग्राम्स लेकर आएँ। फिलहाल के लिए आज की बात करें तो यहाँ पर मैं इसको समाप्त करना चाहूँगी। कल मिलते हैं एक और नए लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।